जी अस्सलाम वालेकुम, Daily Vlog With Shan में वेलकम। उम्मीद करता हूँ सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। थंबनेल से आपको पता चल ही गया होगा कि आज की वीडियो बहुत ही ख़ास और इम्पोर्टेंट है, तो वीडियो को पूरा देखना आपने। और इसके अंदर मैं कुछ अपना एक्सपीरियंस भी शेयर करूँगा कि इंटरव्यू के दौरान क्या होता है और कैसे इंटरव्यू होता है और इसमें कौन कौन से सवालात पूछे जाते हैं जो कि आप लोगों को पहले से ही तैयार करने चाहिए। तो इस वीडियो से आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलने वाला है और इसमें मैं कुछ चीज़ें आपके साथ शेयर भी करूँगा, ठीक है जी, कि आपको कुछ चीज़ें डीपली बताऊंगा कि कौन कौन सी चीज़ें इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले तो जो लोग अमेज़ोन में काम करना चाहते हैं, ठीक है जी, इसमें देखें मुख्तलिफ़ शोबे हैं, एच आर की है, जॉब मैनेजर की है, सुपरवाइज़र की है, लेकिन आज जिस जॉब की मैं बात करने वाला हूँ वो है एसोसिएट। तो सबसे पहले एसोसिएट का मीनिंग आपको बता दूँ कि इसका क्या मतलब है अमेज़ोन के अंदर और इसमें कौन से लोग आते हैं, क्योंकि 80 परसेंट जो लोग हैं वो एसोसिएट की जॉब कर रहे हैं, ठीक है जी। बहुत सारे लोग हैं जिनको एसोसिएट का ही नहीं पता और वो समझते हैं कि पता नहीं बहुत कोई हाई फाई जॉब है या बहुत ज़्यादा इसमें तालीम मांगी जा रही है, बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस हो मांग रहे हैं। तो इस तरह का कोई सीन नहीं है। मैं आपको इसलिए कह रहा हूँ वीडियो पूरी देखेंगे आपको ज़्यादा समझ आएगी, स्किप स्किप करेंगे तो आपको बहुत सारी चीज़ें मिस भी हो सकती हैं। तो सबसे पहले एसोसिएट का जो मतलब है वो देखें, आपको मैं आसान लफ्ज़ों में बता देता हूँ कि एक यानी कि हेल्पर लगा लें या लेबर के तौर पे लगा लें, लेकिन इसको एक अच्छे तरीके से नाम दिया गया एसोसिएट। तो अमेज़ोन के अंदर जो बंदे काम करते हैं, लेडीज़ काम करती हैं, उन सबको एसोसिएट बोला जाता है। सिर्फ जो कि अमला पिकिंग, पैकिंग और इन इस तरह के काम जो करता है, बाकी जो सुपरवाइज़र हो गया, एचआर हो गया, मैनेजर हो गया, इनका अलग सीन होता है, ठीक है जी। तो आज की वीडियो जो वो एसोसिएट के लिए, एसोसिएट जो कि एज ए हेल्पर समझ लें आप या लेबर समझ लें, जो भी आप समझ लें, लेकिन एसोसिएट उसको नाम दिया हुआ है, जो कि 80 परसेंट जो लोग हैं वो एसोसिएट का ही टाइटल उनको मिलता है, ठीक है जी। मैं खुद एसोसिएट यानी कि बतौर काम किया मैंने और 2018 में मेरी ज्वाइनिंग थी, जबकि सूक का टाइम था, ठीक है जी। सूक यानी कि एक UAE के अंदर कंपनी थी जो कि यही सेम कोरियर का काम था उनका, यानी कि सामान सेलिंग ये वो सारा सेम काम था। तो 2018 से मैं आपको थोड़ी सी बात शेयर कर देता हूँ आपके साथ ताकि आपको ज़्यादा मज़ीद समझ आ जाए। और इसमें देखें, इसमें इंटरव्यू का भी आपको तरीके बताऊंगा कि इंटरव्यू आपने कैसे पास करना है। इसमें 2018 में जब सीन स्टार्ट हुआ है अमेज़ोन का, तब सूक का टाइम था और उस टाइम पे यानी कि अमेज़ोन अभी अटैच हुई थी इसके साथ, सूक के साथ। और सीन ये हुआ कि तब हायरिंग जो चल रही थी उसमें इतना डिफ़िकल्ट नहीं था, इतना यानी कि मुश्किल नहीं था, आसानी से लोगों को जॉब मिल रही थी और पकड़ पकड़ के लोगों को हायर कर रहे थे। 2018 की आपको बात बता रहा हूँ, 2018 तकरीबन कोई दसवां ग्यारहवां महीना होगा।
जब मैंने ज्वाइन किया था अमेज़ोन और तब सूख का टाइम था, ठीक है जी। तो उस टाइम पे सीन ये था कि जब मेरा इंटरव्यू हुआ तो उसमें क्या सीन है कि मेरे पास अपना वीज़ा था, अपने तमाम डॉक्यूमेंट्स क्लियर थे, वीज़ा मेरे पास दो साल का मुकम्मल पड़ा हुआ था और थर्ड पार्टियाँ हायरिंग कर रही थी, ठीक है जी, जिसमें यानी कि जो बेस्ट कंपनी है वो फास्ट लिंक यानी कि अच्छी कंपनी, सबसे अच्छी कंपनी है, क्योंकि मैंने उनके साथ काम किया है और इनोवेशन के साथ भी काम किया है। तो फास्ट लिंक कंपनी और इनोवेशन कंपनी, ये दो कंपनियाँ ही मैं आपको हर जॉब में बताता हूँ कि ये दो कंपनियाँ बेस्ट कंपनियाँ हैं सैलरी के मामले में और हर तरह के मामलात आपके साथ अच्छे तरीके से डील करते हैं, ठीक है जी। जो वीडियो मेरी देख रहे होंगे <clears throat> देख रहे होंगे मेरे कुलीग या फिर फास्ट लिंक के जितने भी यानी कि सीनियर सर सरनवाज हो गया और इसके अलावा एक दो और यानी कि अच्छे अच्छे लोग जिन्होंने बड़ा अच्छा तआवुन किया, तो उन सब का शुक्रिया। और मज़ीद जो इस चैनल के बतौर वहाँ पर जाएँ, प्लीज़ रिक्वेस्ट है उन लोगों से कि जैसे भी हायरिंग आए इन लोगों से राब्ता किया करें आप प्लीज़, ठीक है जी। तो फास्ट लिंक जो बेस्ट कंपनी है और इनोवेशन भी सबसे अच्छी कंपनी है, तो ये दोनों कंपनियाँ अमेज़ोन को सप्लाई देती हैं एसोसिएट की, ठीक है जी। आप जब भी जाएँ सीवी जमा करवाने तो आपको इंशाल्लाह ये अच्छा ही रिज़ल्ट मिलेगा, ठीक है जी, इन दो कंपनियों से। तो सीन ये है कि देखें अमेज़ोन में हायरिंग के लिए ये दो कंपनियाँ लेबर सप्लाई करती है, लेबर सप्लाई करती है, अब समझ आई मेरी बात। तो जो अमेज़ोन नाम देती है लेबर को, वो एसोसिएट का नाम देती है कि आप Amazon Warehouse Associates के लिए आपको जॉब मिल रही है। तो 2018 में जब हायरिंग स्टार्ट हुई तो तब यानी कि इतना मुश्किल नहीं था इंटरव्यू, मुश्किल तो अभी भी नहीं है, जस्ट मैं आपको एक चीज़ें समझाऊंगा वो आपने करनी है। तो तब वहाँ सीन ये था कि जस्ट आपसे पूछता है कि भैया आपके डॉक्यूमेंट्स क्लियर हैं, आपका वीज़ा क्लियर है, आपका पासपोर्ट ओके है और एमरेट्स आईडी ओके है, ठीक है जी ओके है। और उसके बाद एनओसी लेटर मांगते हैं, ठीक है जी। आपकी कंपनी के कुछ डॉक्यूमेंट्स होते हैं जो कि आपने देने होते हैं उन्हें, ठीक है। उसमें देखें कंपनी का लाइसेंस आ जाता है, कंपनी एक्सपायर तो नहीं है या फिर वैलिड है, ये चीज़ें भी डॉक्यूमेंट्स मांगती है कंपनी। और पुलिस सर्टिफिकेट तब नहीं था लेकिन अभी है, मैं आपको आगे बताता हूँ अब आपका जो इंटरव्यू उसमें क्या सीन है। तो जस्ट ये चीज़ें पूछी जाती थी और पासपोर्ट हो गया, एमरेट्स आईडी हो गया, ये चीज़ें देख के आपकी सीवी के ऊपर आपने कुछ भी मेंशन किया हुआ है, किसी भी जगह का काम मेंशन किया, कोई मसला नहीं है। सीवी के ऊपर आपने यानी कि अपने एक्सपीरियंस शेयर करने उनके साथ, जो भी यानी कि मामलात आपने सीवी के अंदर एंटर कर देने, ठीक है जी। और दो चार पिक्चरें लेते हैं वाइट बैकग्राउंड वाली, तब ये सीन था। और यानी कि दो चार दिन के अंदर कॉल आ जाती थी और यानी कि वेयर हाउस भेज देते थे वहाँ पर। आगे फिर जो वहाँ पर काम स्टार्ट होता था वो उसका मैं आपको आगे जाके बताता हूँ। ठीक है जी, ये 2018 जो कि मेरा अपना एक्सपीरियंस ज्वाइनिंग के टाइम था। अभी बात कर लेते हैं अभी मौजूदा हालात जो चल रहे हैं उसकी जो, जो हायरिंग है उसके लिए इंटरव्यू के जो तरीक़ेकार है वो थोड़े से डिफरेंट हो गए हैं। ठीक है जी, अभी सीन ये चल रहा है कि आप जब अमेज़ोन में अगर सेलेक्ट हो जाते हैं और इंटरव्यू के लिए परेशान है कि इंटरव्यू में क्या करेंगे, इंटरव्यू में देखें सबसे पहले तो आपको सिलेक्शन से पहले ही यानी कि आपके तमाम डॉक्यूमेंट्स देखे जाते हैं। ये उन लोगों के लिए बता रहा हूँ जो कि थर्ड पार्टी के थ्रू काम करते हैं, जैसे जिन कंपनियों का मैंने नाम लिया है। तो उसमें ये सीन है कि देखें सबसे पहले तो आपको जो आ, जो फास्ट लिंक हो गया या इनोवेशन हो गया, सबसे पहले तो वो आपको क्लियर करेंगे कि आपके पास तमाम चीज़ें मौजूद हैं, क्योंकि अमेज़ोन ने देखें उन लोगों की ड्यूटी लगाई है कि आप बंदे को वेरीफाई करें, उसकी तमाम चीज़ें चेक करें, उसके बाद हम हमारे तक सेंड करें। तो यही सीन है कि अमेज़ोन जो है वो आ, इन लोगों को ड्यूटी दी है। तो उसमें फास्ट लिंक जो मैं आपको फास्ट लिंक की इसलिए ज़्यादा बता रहा हूँ क्योंकि मैंने उनके साथ ज़्यादा काम किया है। तो फास्ट लिंक के सीन ये है कि उसमें देखें आपके सबसे पहले डॉक्यूमेंट्स वो खुद चेक करते हैं। ठीक है जी, आपका एम एस I D हो गया, पासपोर्ट हो गया, उसके बाद आपका यानी कि तमाम डॉक्यूमेंट्स हो गया, सीवी हो गया और कंपनी का लाइसेंस हो गया जहाँ से आपने वीज़ा परचेज़ किया हुआ है या आपने लिया हुआ है, जो भी सीन है वीज़ा आपका वैलिड होना चाहिए, तमाम चीज़ें वैलिड होना चाहिए। तो वो चीज़ें वो खुद चेक करते हैं। उसके बाद फिर वो जब वो चीज़ें आपकी वेरीफाई हो जाती हैं उसके बाद फिर वो आगे कंपनी को सेंड करते हैं। ठीक है जी, कंपनी को सेंड करने के बाद फिर आपका नाम अगर सिलेक्ट हो जाता है तो आपको कॉल आती है जी आप फ़लाने दिन कंपनी ऑफिस आ जाएं, आपको नेक्स्ट यानी कि इंटरव्यू के लिए मुतल्लिक बताएंगे। तो इंटरव्यू की डेट अब सीन ये होता है कि इंटरव्यू अमेज़ोन अब खुद ले रही है, उससे पहले कि जूम पे आपको यानी कि क्लास मिलती है। ठीक है जी, जूम के अंदर भी जो कि अमेज़ोन वाले खुद उसको लेते हैं। ठीक है जी, क्लास को उसके अंदर यानी कि वो आपको टाइम वगैरह सेंड कर देते हैं, हर चीज़ सेंड कर देते हैं, लिंक सेंड कर देते हैं जूम का, तो उसके अंदर आपने क्लास लेनी होती है। उसके बाद सीन ये होता है कि इंटरव्यू जब आप वो क्लास पास करते हैं फिर एग्ज़ाम आ जाता है। एग्ज़ाम ऐसे है कि वो जो आपने क्लास प्रिपेयर की होगी उसके अंदर से एग्ज़ाम आता है जो कि ऑनलाइन ही आपने फिल करना होता है। ठीक है जी, फिलिंग्स भी ब्लैंक होती हैं, उसमें कुछ क्वेश्चन होते हैं जो कि मैं आपके साथ शेयर करूँगा। उसमें देखें सबसे पहले यानी कि सेफ्टी के मुतल्लिक आ जाता है कि सेफ्टी में आपने क्या करना है, कौन सी चीज़ें यूज़ होती हैं और कुछ चीज़ों के नाम आपने बताने होते हैं। मैं ये पिक्चरें शो कर रहा हूँ सेफ्टी के मुतल्लिक, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये आपने जब इंटरव्यू के लिए जाना है तो ये आपने इनके नाम और इनके काम समय लेने के लिए कहाँ पर यूज़ होती हैं और कैसे यूज़ होता है। ये पिक्चरें मैं देखें सेफ्टी के लिहाज से चला रहा हूँ। इन पिक्चरों का आपको यानी कि गूगल के अंदर तमाम चीज़ें आपको पता चल जाएंगी, जब आप सर्च करेंगे आपको इनके मुतल्लिक पता चल जाएगा। ठीक है, तो सेफ्टी का सबसे पहले आ जाता है। फिर उसके बाद यानी कि पैकिंग का हो गया, पिकिंग का हो गया, स्टोर का हो गया, इन चीज़ों के मुतल्लिक बताते हैं कि ये सामान को आपने एहतियात से रखना है और अच्छे तरीके से मैनेज करना है। उसके उसके यानी कि जो साइज़ के लिहाज से चीज़ों को उसकी जगह मुकर्रर होती है कि आपने यानी कि अगर कोई ज़्यादा बड़ी पाँच मीटर की चीज़ है उसको कहाँ पर रखना है, दो मीटर की है या दस इंच की या चार इंच की, इस तरह की नहीं, यानी कि ना छोटी चीज़ें मीडियम और लार्ज चीज़ों का रखने का यानी कि सेटअप बना हुआ है वहाँ पर। तो वो आपको उस जूम की क्लास में प्रिपेयर किया जाता है। उसके बाद इंटरव्यू जब ऑनलाइन होता है आपका फीलिंग्स ब्लैंक पास करते हैं। उसके बाद क्या सीन होता है कि आपको फिर वेयर हाउस में सेंड करते हैं, ठीक है जी। जब आपको वेयर हाउस में एमा ये फास्ट लिंक वाले या इनोवेशन वाले सेंड करते हैं तो वहाँ पर फिर जो कि एक मैनेजमेंट की टीम बैठी होती है, ठीक है जी, जिसमें देखें मैनेजर हो जाता है और एचआर के कुछ बंदे बैठे होते हैं और इसमें देखें मिस्री होते हैं और पाकिस्तानी होते हैं, इंडियन होते हैं मोस्टली जो कि इंटरव्यू करते हैं। इसमें देखें उर्दू में और इंग्लिश में दोनों में इंटरव्यू चलता है, इसलिए परेशानी होना और कोशिश करनी कि थोड़ी बहुत आप इंग्लिश में ही बात करें तो आपके लिए अच्छा है, लेकिन उर्दू में भी इंटरव्यू चलता है, ठीक है। क्योंकि एसोसिएट की एक ऐसी जॉब है कि जिसके अंदर तालीम नहीं बंदे की देखी जाती, एज का थोड़ा सा मैटर है, एज आप यानी कि यानी कि थर्ट फोर्टी से कम ही होने चाहिए, ठीक है जी। तो ये चीज़ें देखी जाती हैं और बंदे की फ़िटनेस देखी जाती है कि बंदा मेंटली प्रिपेयर है और फिज़िकली फ़िट है, तो ये चीज़ें बस देखी जाती हैं इस इस जॉब के लिए के, के लिए एसोसिएट के लिए, ठीक है। तो वहाँ पर जो टीम बैठी होती है तकरीबन तीन चार बंदों की बैठी होती है, वो वन बाय वन जब अंदर बुलाते हैं तो वो सीन ऐसा होता है कि वो आपकी जब सबसे पहले सीवी चेक करते हैं, हर जगह आपको पता सीवी चेक होती है, उसके अंदर आपका नाम शाम ये वो चीज़ें आपसे पूछी जाती हैं और देखा जाता है कि वाकई बंदा वही है। उसके बाद फिर आगे एक्सपीरियंस अगर आपका नहीं भी है उस जॉब के मुतल्लिक या कहीं और आपने काम किया है उसका एक्सपीरियंस आपने डाला हुआ है तो नो इश्यू, उसका कोई मैटर नहीं है, ठीक है, वो नहीं इसके मुतल्लिक बात करेंगे। तो दूसरा ये आ जाता है कि फिज़िकली वो चेक करते हैं, जैसे कि मैंने बताया फिटनेस वगैरह वो देख लेते हैं बंदा फिट है काम करने के लिए, और बातों बातों में वो चेक करते हैं कि बंदे को यानी कि चेक करने से मुराद ये होता है कि वो कुछ सवालात ऐसे करते हैं जिससे कि बंदा सोचता है कि नहीं यार ये नहीं होना चाहिए, मैं डे में करूँगा या नाइट में करूँगा, क्योंकि हर बंदे की सोच होती है कि ये मुझे नाइट शिफ्ट ही करनी है, या किसी की सोच होती है मुझे डे ही करना है, डे शिफ्ट ही करनी है। लेकिन वहाँ पर उनसे पूछा जाता है कि आप डे या नाइट शिफ्ट करने के लिए रेडी हैं, अगर तो आप ना करेंगे तो फिर आपके लिए ही बुरी बात है। लेकिन मेरा मशवरा यही है, मैं आपको यही समझाना चाह रहा हूँ कि आपने हाँ ही करनी है। बाद में शिफ्ट चेंज हो जाती है जब आप अमेज़ोन में काम करना स्टार्ट हो जाते हैं, आपकी शिफ्ट चेंज हो जाती है, वो आप जब एचआर से रिक्वेस्ट करेंगे उन्हें लिख के देंगे कि मुझे ये प्रॉब्लम है, मुझे शिफ्ट चेंज करनी है, तो वो भी मैटर हो जाता है, सीन हल हो जाता है। तो उसके बाद सीन ये होता है कि उसके बाद कुछ जो मैनेजर है वो अपनी तरफ से अमेज़ोन के मुतल्लिक बताते हैं कि आप अमेज़ोन क्यों ज्वाइन करना चाहते हैं। वो आप बताएं कि जी अमेज़ोन अच्छी कंपनी है, ग्रेट कंपनी है, यहाँ पर सीखने को कुछ डिफरेंट एक्सपीरियंस मिलेगा जो कि हमारे लिए बहुत ही अच्छा है आने वाले फ्यूचर के लिए, ठीक है जी। तो इस तरह के यानी कि सवालात आपसे किए जाते हैं। और उसके बाद जो कुछ इंपॉर्टेंट सवाल ऐसे होते हैं कि जो कि मोस्टली लड़कियों से पूछा जाता है कि फ़ाइव के जी तक का सामान लिफ्ट कर लेंगी आप, यानी कि उठा लेंगी पाँच के जी तक का सामान, तो उसमें आपने हाँ ही करनी है, ना नहीं करनी, येस ही बोलना है, ठीक है जी। पाँच के जी कुछ ज़्यादा सामान नहीं होता, लेकिन कंपनी जस्ट यानी कि आप आपके मुंह से सुनना चाहती है कि आप काम करना चाहते हैं कि नहीं, तो आपने येस ही करना है। अगर दस भी बोले तो फिर भी आप येस करें। उसका सीन क्या है कि उसका जब आप वेयर हाउस के अंदर चले जाते हैं तो अगर दस के जी के जी का सामान आपको मिलता है तो आपको यानी कि कोई अगर पास आपके खड़ा हुआ है या गुजर रहा है तो आप उससे हेल्प ले सकते हैं, दो बंदे उठा के अपनी यानी कि जो टोट होता है उस उसमें रख सकते हैं, ठीक है जी। तो मोस्टली सामान कम वज़न वाला ही होता है, ज़रूर हर दस के जी तक बहुत कम होता है, लेकिन नॉर्मली कम वज़न वाला सामान ही होता है, ठीक है जी। उसमें देखें गो ये छोटी छोटी चीज़ें बहुत आ जाती हैं, जो कि मैं नाम लेना लेना शुरू करूँ तो वीडियो मेरे ख्याल से बहुत लंबी हो जाए। ग्रोसरी से लेके हर तमाम आइटम जो अमेज़ोन के अंदर पड़ी हुई है, ठीक है जी। तो वो चीज़ों के मुतल्लिक पूछते हैं। उसके बाद यानी कि दो चार मिनट का इंटरव्यू होता है, ज़्यादा लंबा नहीं होता। वो जैसे एक दो सवाल पूछते हैं आपसे और सीवी वगैरह चेक करते हैं। मेन फोकस होता है डॉक्यूमेंट्स चेक करते हैं आपके, जिसमें वैलिड होते हैं, ठीक है जी। डॉक्यूमेंट्स आपके पासपोर्ट हो गया, एम एस I D हो गया, वीज़ा हो गया, ये चेक करते हैं, ठीक है जी। क्योंकि एसोसिएट का जो मैंने आपको बता दिया है, या आप हेल्पर जा रहे हैं, लेबर जा रहे हैं, ठीक है जी। तो जब आपका इंटरव्यू पास हो जाता है उसके बाद फिर नेक्स्ट स्टेप आता है आपकी यानी कि क्लास होती है, जो कि वहाँ पर सेफ्टी के मुतल्लिक बताया जाता है। अमेज़ोन के जो अंदर डिपार्टमेंट काम कर रहे हैं उनके मुतल्लिक बताया जाता है कि कौन कौन से डिपार्टमेंट अंदर काम कर रहे हैं, और सेफ्टी के मुतल्लिक बताया जाता है, जो कि मैंने आपको पिक्चरें दोबारा शो कर रहा हूँ। जब आपने इंटरव्यू के लिए जाना है या हायरिंग आपकी हो जानी है तो ये पिक्चरों के मुतल्लिक ये जो आ, मैं आपको पिक्चरें शो कर रहा हूँ, इसके अंदर ये चीज़ें आपने ये चेक कर लेनी, इनके नाम देख लेने, उनके मकसद देख लेने, किस काम के लिए यूज़ होता है और कहाँ पर यूज़ होता है, ठीक है जी। जब ये चीज़ें आप सीख लेंगे तो आपको बहुत आसानी पैदा हो जाएगी, ठीक है, सेफ्टी के मुतल्लिक। उसके बाद कुछ डिपार्टमेंट होते हैं अमेज़ोन के अंदर जो कि वो खुद आपको बताते हैं, ठीक है जी। और उसमें फिर ये कि एक दो क्लासें होती हैं, पहली क्लास में बताते हैं, नेक्स्ट क्लास में ये होता है कि वो फिर आपसे पूछते हैं कि मोटा मोटा सा कि ये मैंने आपको बताया था तो थोड़ा इसके बारे में बारे में बताएं कि मैंने आपको कल क्या बताया था, तो ठीक है। जैसे कि सेफ्टी कैप होता है, मैं जैसे एक मिसाल देने लगा हूँ, उसके बता उसके बारे में आपको पिछले दिन बताया कि सेफ्टी कैप आपने कहाँ पर पहननी है, हेलमेट जो है वो कहाँ पर पहनना है और किस लिए यूज़ होता है। तो वो अगले दिन क्लास में अगर पूछा जाए कि जी फ़लाना उठ के खड़ा हो गया, ये बताए कि ये हेलमेट क्यों यूज़ होता है और कहाँ पर यूज़ होता है, तो वो आप उन्हें बता सकते हैं कि सर यानी कि जहाँ पर सामान यानी कि पड़ा हुआ है, हाई हाई हाइट पे पड़ा हुआ है सामान, तो वहाँ पर कंपलसरी है हेलमेट पहनना, और जहाँ पर हैवी सामान पड़ा हुआ है वहाँ पर कंपलसरी है आपने यानी कि सेफ्टी शूज़ पहनने। इसलिए।
हेलमेट पहना जाता है, ठीक है जी। वेयर हाउस के अंदर दो साइडें होती हैं, एक साइड पे यानी कि कुछ बड़ी आइटम से बड़ी होती है और दूसरी साइड पे छोटा सामान पड़ा होता है। छोटे सामान से मुराद ये है कि जो यानी कि एक दो के जी तक ही सामान होता है, वो सामान पड़ा होता है, ठीक है जी। तो वहाँ पर हेलमेट की ज़रूरत नहीं होती। हेलमेट जो पहना जाता है वो जो जहाँ पर यानी कि हाई आइल्स बनी हुई हैं, जो बड़ी यानी कि तीन चार स्टेप की बनी हुई है मंजिल की, तो वहाँ पर यानी कि हेलमेट पहना जाता है, सेफ्टी शूज़ पहना जाते हैं ताकि कुछ ऐसा सामान ना आपके सर पे आके गिर जाए जिससे आपको नुकसान हो। तो ये चीज़ें पूछी जाती हैं, ठीक है जी। तो आपने प्रिपेयर होकर जाना, ये चीज़ें आपने देख लेनी है। ग्लव्स वगैरह हो गया और सेफ्टी ऐनक हो गया, हेलमेट हो गया, शूज़ हो गया और इस तरह की चीज़ें सेफ्टी के मुतालिक पूछी जाती हैं, ठीक है जी। तो एक और बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है जो मैं आपको ये पिक्चरें शो कर रहा हूँ, इसके अंदर आप देख रहे हैं कि यार ये केमिकल की कुछ शो हो रही हैं पिक्चरें। तो ये चीज़ें उसलिए यूज़ होती हैं कि आपको पता है कि परफ्यूम हो गया या फिर रूम स्प्रे हो गया, इनके अंदर यानी कि लिक्विड होता है जो गैस होती है या फिर अल्कोहल या फिर इस तरह का कुछ केमिकल होता है जिससे यानी कि आग लगने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, ठीक है जी। इनको फ्लेम फ्लेम बोलते हैं, ठीक है जी, हाई फ्लेम लो फ्लेम। तो इसमें यह सीन होता है कि इसमें आग लगने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। तो इन चीज़ों को उन्होंने सेपरेट रखा हुआ है। हाई फ्लेम जो चीज़ें उनको सेपरेट रखा हुआ है, जिसमें परफ्यूम आ जाता है और इस तरह के यानी कि स्प्रे आ जाते हैं, ठीक है, जिनको साइड पे रखा हुआ है, बैटरीज आ जाती हैं साइड पे रखा हुआ है, इनके ऊपर यानी कि जो वाटर का सेटअप है वो लगाया होता है ताकि कोई ऐसा सीन ना हो जाए, कोई आग लग जाए तो फ़ौरन से आग के ऊपर काबू पाया जाए, इसके ऊपर पानी का छिड़काव हो जाए, इस तरह का यानी कि ना मामला तो रखा हुआ है, उन चीज़ों को सेपरेट एक रूम बना के रखा होता है, ठीक है जी। तो उस तरह के सवालात आपसे पूछे पूछे जाते हैं। अगर कोई चीज़ यानी कि ऐसी टूट गई है तो आपने उसके करीब नहीं जाना, उसको हाथ नहीं लगाना, विदाउट ग्लव्स, ग्लव्स पहन के उस चीज़ को पकड़ना है, ठीक है जी। विदाउट ग्लव्स नहीं वो चीज़ पकड़नी, क्योंकि अगर आप बहुत सियाने बनते हैं, होशियार बनते हैं कि मैं फटाफट पकड़ के डस्टबिन में डाल दूंगा, तो वो लिक्विड ऐसा होता है या केमिकल ऐसा होता है जिसको यानी कि आप फ़ौरन आप पकड़ेंगे स्किन पे लग जाएगा तो आपकी स्किन ख़राब भी हो सकती है, जिसमें केमिकल मुख्तलिफ आ जा आ जाते हैं। परफ्यूम बता रहा हूँ और स्प्रेज भी बता रहा हूँ, इसके अलावा यानी कि ब्लीच वगैरह हो गई, इस तरह की चीज़ें भी पड़ी होती हैं, तो उनको यानी कि साइड पे रखा जाता है, ठीक है जी। तो ये चीज़ें इसके अलावा हाई जो प्राइस वाली चीज़ें वो ज़्यादा रखी होती हैं, जिसमें फ़ोन एसेसरी आ जाता है, यानी कि इस तरह की इलेक्ट्रॉनिक्स चीज़ें आ जा आ जाती हैं, उसका एक अलग डिपार्टमेंट बना हुआ है वहाँ पर, यानी कि सिक्योरिटी के सख्त यानी कि इंतज़ामात होते हैं, चेकिंग करके अंदर जाना, चेकिंग करवा के बाहर आना है। जो लोग अंदर पिकिंग करते हैं, पैकिंग करते हैं, पिकिंग करते हैं या स्टोर करते हैं, उनका यानी कि असेस मिलती है उन लोगों को जो कि एचआर देता है, ठीक है। हर किसी को नहीं मिलती, ये कुछ बंदे वो सिलेक्ट करते हैं जिनको असेस देते हैं और स्टेप बाय स्टेप उनको असेस मिलती है कि आप फ़लाने यानी कि असेस आपको मिल गई। असेस से मुराद ये है कि जैसे मैं आपको बता रहा हूँ कि हाई जो प्राइस वाली चीज़ें हैं वो एक यानी कि दरवाज़ा लगा होता है, उसके साथ स्कैनर लगा होता है, ठीक है जी। वो हर बंदा नहीं स्कैन कर सकता। सब बंदों के पास कार्ड होते हैं, लेडीज़ के पास कार्ड होते हैं, लेकिन वो हर बंदे को एक्सेस नहीं कि वो कार्ड जाके वहाँ पर लगाए और डोर ओपन हो जाए, ठीक है जी। वो एचआर ही प्रोवाइड करता है, वो बंदे को सिलेक्ट करता है, लेडीज़ सेलेक्ट करता है, वो उनको यानी कि ऑन करते हैं और वही लोग सिर्फ अंदर जाके चीज़ें पिक करते हैं और स्टोर करते हैं, ठीक है जी। वो कार्ड जाके दरवाज़े पे लगाते हैं, डोर ऑटोमेटिकली खुल जाता है, ठीक है जी। और सिक्योरिटी गार्ड वहाँ पर बैठे होते हैं, वो चेकिंग करते हैं आते जाते। आपका सामान जब पिक हो जाता है तो वो उनको जमा करवाना था सिक्योरिटी गार्ड को, वो यानी कि खुद ही सामान आपका वेरीफाई करते हैं, डबल वेरीफाई करते हैं, उसके बाद आगे जाने देते हैं, ठीक है जी। तो ये काम भी है, साथ मैंने आपको बता दिया, साथ इंटरव्यू के मुतल्लिक भी बता दिया। इंटरव्यू में परेशान नहीं होना, आपने घबराना नहीं। फिर बता रहा हूँ इंटरव्यू बहुत ईजी है, मैंने आपको ईजी करके बता दिया है। इसके अलावा अगर आपने कुछ पूछना हो मुझसे तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज करें इंटरव्यू के मुतल्लिक, मैं आपको बताऊंगा मज़ीद। और कुछ शायद चीज़ें मुझे ना याद आ रही हों, लेकिन इंशाल्लाह जैसे आप मुझे बताएंगे तो मुझे याद आ जाएंगी और क्या सीन होता है। तो पता मुझे सारा है, लेकिन बस रिमाइंडर करवानी होती चीज़ें, आप कुछ ना समझ आए तो आप मुझे पूछें, मैं इंशाल्लाह आपको ज़रूर आंसर करूँगा। इसके अलावा आगे मज़ीद और वीडियो आ रही हैं बड़ी अच्छी अच्छी, जिन लोगों को कुछ समझना हो, कुछ जानना हो, यूनिक जॉब हासिल करनी हो तो भाई के चैनल लाज़म सब्सक्राइब करें, शेयर करें और उन लोगों के साथ भी करें जो UAE के आने का प्लान कर रहे हैं या फिर जॉब सर्च कर रहे हैं, ठीक है जी। तो आपको तमाम तरीके बताए जाएंगे कैसे आपने यानी कि जॉब तलाश करनी है और कहाँ पर फ्री हायरिंग चल रही है, ठीक है जी। तो अभी के लिए इजाज़त है, मिलते हैं एक और नई वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।